Hello guys, welcome back to my channel. इस बढ़िया सी चटपटी चाट को देखकर आपके मुंह में पानी आ गया होगा। इसको मैंने बची हुई इडली से बनाया है। इडली के ये दही बड़े सिर्फ 10 मिनट में तैयार हो जाते हैं। जिनको दही बड़े बनाना झंझट का काम लगता है, उनके लिए बहुत ही आसान रेसिपी है। सिर्फ 10 मिनट में बनने वाले इन दही बड़े को चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। दही बड़े बनाने के लिए यहाँ ली है मैंने बची हुई इडली। ये सूजी की इडली है। अब सबसे पहले तेल गरम करें और उसमें इडली डालें। हमें इन्हें धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। लीजिए, हमारी इडली अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लें। इसी तरह बाकी इडलियों को भी फ्राई कर लें। हमारी सारी इडली फ्राई हो चुकी हैं। अब इन्हें अच्छे से ठंडा कर लें। हमारी इडली हो गई है अच्छे से ठंडी। अब हम लेंगे एक बाउल और उसमें एक बड़ा बाउल दही डालेंगे। दही में डालें एक बड़ा चम्मच पाउडर शुगर और स्वाद के अनुसार नमक और दही को अच्छे से फेंट लें। इसको क्रीम जैसा बना लें। अब इसमें फ्राई की हुई इडली डालें। अच्छे से सोक करें और 10 मिनट के लिए ढककर रख दें। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने दही बड़े चेक करते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल चुके हैं। अब हम दही बड़े की प्लेटिंग करते हैं। इसके लिए एक प्लेट में इडली के दही बड़े रखें। बची हुई दही ऊपर से डाल दें। अब इनके ऊपर हरी चटनी डालें। इमली की चटनी डालें। अनार के दाने डालें। ऊपर से लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला और भुने हुए जीरे का पाउडर डालें।
लीजिए हमारे इडली के दही बड़े रेडी हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। Thank you.